वेल्कम बैक तो आ साथे एक महतोपूर समाचार सामया वी राज नजर करमा मावे समाचार तरफ जो दिल्लीती समाचार मोधी सरकार नी कैबिनिट नू विस्तरन थकेछे आएक महतोपूर बाबत जा सुरेश प्रभूनी कैबिनिट मावापसी थकेछे सुत्रों ना हवालेया जानकारी मड़ी रही चे मोदी सरकार बन्या बादनू आ एक मोटू कैबिनिट विस्त्रण अने सुरेश प्रभू जे 2004 मा नरेंद्र मोदी सरकार मा रेल मंत्री तरीके पन फरज निभावी चुक्या चे अने तेमनू फरीधी एक मख़त कैबिनिट मा तेमने स्थान मड़े तेवी पनेक शकेताओ जोवा मड़ी रही चे 2004 मा नरेंद्र मोदी सरकार मा पन सुरेश प्रभू ने कैबिनिट स्तर्नों अनुभव चे अने फरीध वक़त अने कैबिनिट मा स्थान मड़ी शकेश है रजनेश रंजन समधाता फोल लाइन पर जोड़े चुक्या चे रजनेश एक बड़ी बात मोदी सरकार की कैबिनिट की विस्तरन की पूरी शकेता और सुरेश प्रभू को कैबिनिट में फिर से जगा मिल सकती है पूरी खबर बताए बिल्कुल देखिए समाचार एजनसी आईए एनस की ये स्टोरी है और सरकार के जो हाईली प्लेस सोर्सेज हैं उनका हवाला उन्होंने दिया है और ये दावा किया गया है कि 15 दिनों के भीतर मोधी सरकार का जो दूसरा कारेकाल है उसका पहला कैबिनिट रिशफल हो सकता है 30 माई को जब नरेंद मोधी दूसरी बार तुछान मंतरी पद की शपत जब उन्होंने लिया था उनमें कई ऐसे मंतरियों को ड्रॉप किया गया था जो पहले टर्म में उनके मंतरी मंडल का सदस्य थे उसमें सुरेश प्रभू एक बहुत इंपोर्टेंट नाम है जिन्होंने सबसे पहले रेल मंतराले की जिम्यदारी मिभाई उसके बाद वो कॉमर्स और इंडस्ट्री मिनिस्ट्री में चले गए कॉर्पोरेट अफ्रेयल का काम उन्होंने देखा और वो ओरिजिनली बीजेपी के नहीं थे शिवसेना से आये थे और बहुत परफॉर्मिंग मिनिस्टर के तौर पर उनको अकलवी हरी बाच्पे की सरकार में काम करने का श्रे मिला था और उसकी वज़े से नरेंज मोदी में उन्हें अपनी पार्टी में शामिल कराया और अपनी सरकार में उन्हें मंत्री बनाया पार्ट टू में जो कारिकाल का दूसरा पार्ट है उसमें सुरेश प्रभू को शामिल नहीं किया गया था तो अब ये बताया जा रहा है कि उनको ये जिमेदारी दी जा सकती और चुकी वितमंत्री निर्मला सितारमन के पास कॉर्पोरेट अफेयर का एक अतिरिक्ट प्रभार है और प्यूश गोईल के पास रेल के अलावा कॉमर्स और इंडस्ट्री का अतिरिक्ट प्रभार है तो ये दोनों मंत्राले सुरेश प्रभू को दिये जा सकते हैं इसके अलावा कुछ और नए चेहरे सामिल हो सकते हैं अठावन लोगों की जो इस वक्ट कैबिनेट की ट्रेंज हैं उसमें सिर्फ 24 लोग कैबिनेट मंत्री हैं और ये जो आकड़ा है ये जो सीमा है ये और ज़्यादा बढ़ाया जा सकता है और कुछ लोगों को कैबिनेट मंत्री की जिमेदारी दी जा सकती है वो और कौन से नाम होंगे इसको लेकर अभी कयास ही लगाया जा सकते हैं लेकिन ये भी बताया जा रहा है कि गुजरात के अगर बात करें तो ग्रे मंत्री अमिज शाह के अलावा तिर्फ दो राज्य मंत्री हैं जो इस वक्त मोदी सरकार कैबिनेट में शामिल है तो गुजरात से भी कुछ एक या दो और नाम हो सकते हैं जैसे एक को कैबिनेट मंत्राले और एक को राज मंत्राले की जिमेदावी दिया सकती तो इस तरह के कैलकुलेशन जो है वो अभी बन रहे हैं सरकार की भीतर और 15 दिनों का समय यानि कि ऐसा लगता है कि दिवाली के आसपास में या फिर महाराच्रा हरियाना चुनात के नतीज सुरेश प्रभूनी कैबिनेट मा वापसी थेशे के से